जय श्री कृष्णा दोस्तों, होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो बहुत ही जूसी होने वाला है। इस वीडियो में मैं अपने जो फेवरेट माइक्रो कैप्स और स्मॉल कैप्स टोकन हैं, जिनको मैं ट्रैक करता हूं या जिसमें मैं इन्वेस्ट कर रहा हूं, उनके बारे में आज आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। और मेनली वो जो टोकन्स हैं वो 100 मिलियन के नीचे के हैं, कई टोकन 10 मिलियन से भी नीचे का मार्केट कैप है। तो इस कैटेगरी में आज हम लोग कुछ एक्सप्लोर करेंगे और देखेंगे कि किस तरीके से हमें स्ट्रैटेजी बनाना है फॉर the next 2 years और 3 इयर्स, जब भी नया साइकिल प्ले आउट होता है, और कैसे इसको हम मैक्सिमम जो है उसको कैपिटलाइज कर सकते हैं। तो चलिए गाइज शुरू करते हैं। और हमेशा की तरह Disclaimer, मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूँ, सो प्लीज़ अपना रिसर्च करें। और Small Cap और Micro Cap तो हद से ज़्यादा रिस्की है, तो डेफिनेटली एलोकेशंस का इसमें खासा ध्यान रखने की ज़रूरत है, मतलब बहुत हैवी नहीं जाना। अपने रिस्क एपेटाइट और रिसर्च और कन्विक्शन पे आप 0.5% से 1%, 2%, इससे भी थोड़ा ऊपर, डिपेंडिंग अपॉन अगेन आपके रिसर्च और कन्विक्शन पे आधा 1%, 2% तक आप जा सकते हो, depending on the different different tokens. तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या लिस्ट है और कैसे मेरी स्ट्रैटेजी है। Small cap, micro cap under 100 million market cap. तो मेरी जो स्ट्रैटेजी है वो ये है कि जो भी टोकन माइक्रो कैप्स हैं, मतलब 10 मिलियन या उससे नीचे, तो उसके अंदर मैं टारगेट कर रहा हूँ कि अपना जो सीड मनी है इन माइक्रो कैप, अपना जो सीड मनी है उसको 3 to 5x, let's say 2 to 5x, 2 to 5x पे we have to take our seed out, क्योंकि देखो डी रिस्क करना बहुत ज़रूरी है। और जब अपना सीड आप निकाल लेते हो किसी भी टोकन में से 2x 3x, मतलब जहां भी आपको लगता है आपके रिसर्च के अकॉर्डिंग, तो वो आपका रिस्क फ्री एसेट हो जाता है और फिर आप ना बड़े पीस ऑफ माइंड से उस टोकन को होल्ड कर सकते हो throughout the long term, मतलब 1-2 साल के लिए आराम से होल्ड कर सकते हो। और वो टोकन नीचे भी आ जाता है आपके 30, 40, 50, 60%, 70%, तो आप बिल्कुल पैनिक नहीं करोगे, क्योंकि देखो आपका कुछ लगा नहीं, वो फ्री की क्वांटिटी है। ये स्ट्रैटेजी मैं 2017 में बहुत करता था, जब मार्केट में मैं नया नया आया था, तो ico में बड़ा ज़बरदस्त गेम चलता था और बहुत सारे मैंने ICOs लिए थे और मज़ा भी बहुत आता था उस टाइम। और ico लेने के बाद मेरा जो स्ट्राइक रेट था वो 90% के आसपास था ICOs में।
और जब भी लिस्टिंग होती थी 2x 3x even 10x का भी, जैसे काइबर में 10x पे लिस्टिंग हुई थी, 0x में भी I think 8-10x पे लिस्टिंग हुई थी, पुंडी एक्स में 4x पे मैं बाहर हो गया था। तो वहाँ पे क्या करता था मैं, अपना सीड थोड़ा प्रॉफिट, मतलब देखो 2x 3x पे अपना सीड, फिर 5x 10x, देखो डिपेंड करता है मार्केट के कंडीशन के ऊपर, तो थोड़ा थोड़ा मतलब अपने को डी रिस्क करता था और कैपिटल जो है वो बना रहता था। अपने 1000 रुपये लगाए वो डबल हो गया, 2000 हो गए, अब 2000 में से अपने 1000 रुपये निकल तो आपके फिर आपके पास कैपिटल लगा, आप नए एसेट में जा सकते हो। तो ये मतलब मेरे कहने का मतलब है कि आपको डी रिस्क करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि देखो इनमें से बहुत सारे टोकन जीरो भी हो जाएंगे, लेकिन अगर आप ये स्ट्रैटेजी फॉलो करोगे माइक्रो कैप और Small Cap में 2 to 5x पे, तो मैं कह रहा हूँ कि 90% चांस है कि यहाँ पे लॉस नहीं होना चाहिए, डिपेंडिंग अपॉन my मतलब बेस्ड ऑन my experience जो मैंने पिछले 5 साल में किया है। ये वाले स्ट्रैटेजी में मेरे को मतलब 80-90% का स्ट्राइक रेट बहुत अच्छे से मेंटेन किया है और भगवान की कृपा है कि इस तरह की स्ट्रैटेजी जब भी मैं फॉलो करता हूँ तो प्रॉफिटेबल ही होता है in most of the cases. तो 15-20 टोकन्स का मेरे पास लिस्ट है। देखो ये लिस्ट बदल भी जाएगी, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल ये वाइट है, वाइट मेरे से रेट से I think 5-6 गुना से ज़्यादा हो चुका है, तो मेरे पास देखो कैपिटल आ गया है, तो उस पैसे को हो सकता है मैं किसी और नए टोकन में डाल दूँ, तो मतलब लिस्ट जो है इंक्रीज भी हो सकता है डिपेंडिंग अपॉन my capital. तो सारा डिपेंड करता है कैपिटल के ऊपर। तो फ्रेंड्स चलिए, तो आप समझ गए कि क्या रिस्क है, क्योंकि इसमें देखो 0 to मतलब आधा परसेंट से 2% आप एलोकेशन डाल सकते हो इनमें। और देखो मैं रिसर्च करता हूँ तो मेरा देखो कन्विक्शन अलग ही लेवल का होता है, तो कभी कभी मैं 4-5% भी डाल देता हूँ, 6% भी डाल देता हूँ। तो अगेन वो आपका कन्विक्शन, मतलब मैं I would always say कि never invest on borrowed conviction. तो आपका अगर कन्विक्शन आता है तो 2, 4, 5%, 6% डाल सकते हो, बट अगेन मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, मैं आधा से 2% तक ही रिकमेंड करूँगा इन सारे कॉइन्स में। तो बात करते हैं इंडेक्स कोऑपरेटिव, जो पहला कॉइन है। इस पर मेरे देखो डिटेल वीडियो भी आ चुके हैं, तो बहुत बात करने की ज़रूरत है नहीं, बट ये माइंड ब्लोइंग जो है वो प्रोजेक्ट है। और सबसे अच्छी बात है ये जो प्रोजेक्ट है ये मनी मेकिंग है और कैश पॉजिटिव है। देखो कैश पॉजिटिव crypto में बहुत ज़्यादा टोकन्स नहीं है। अगर मैं पिछले एक साल का डेटा मैं देख रहा था टोकन टर्मिनल पे, तो एक साल में I think 20-25 ही ऐसे टोकन्स है जो कैश पॉजिटिव है। कुछ तो इसमें नए भी आए हैं तो अभी उनका डेटा नहीं है, तो I would not से, मतलब 15-20 ही ऐसे टोकन है जो कैश पॉजिटिव है। तो इंडेक्स कोऑपरेटिव ने I think $2 million का प्रॉफिट अर्निंग, नेट अर्निंग पिछले साल एक साल में किया है और लगातार नए नए प्रोडक्ट जो है ये रोल आउट कर रहा है। ये ETF segment में है, इंडेक्स फंड अलग अलग तरीके का फंड जो है वो लॉन्च करता है। अगर आप देखोगे जैसे लाइडो है, तो लाइडो का क्या काम है, इसके अंदर आप जो अपना इथेरियम प्रूफ ऑफ स्टेक है वहाँ पे आप चाहो तो यहाँ पे स्टेक कर सकते हो और इस पर आपको यील्ड मिलता है। जो भी आप ब्लॉक जो पहले माइनर को जाता था वो अब स्टेकर को जाता है। तो इसके ऊपर भी अलग अलग लेवरेज स्ट्रैटेजीज इंडेक्स के दो प्रोडक्ट है, एक ICE था जो ऑलरेडी लाइव है और एक आ रहा है DS ईथ करके है, डिवर्सिफाइड करके कुछ है, मैंने अभी ट्वीट किया था। और भी एक दो प्रोजेक्ट, मतलब नए नए प्रोजेक्ट लेके आते हैं। लाइडो में अगर आप 4.6% का APR आपको मिल रहा है ईथर स्टेकिंग में, अगर लेकिन आप अगर उसी चीज़ को सेम स्ट्रैटेजी अगर आप इस पर करो इंडेक्स के IC ईथ में, तो मेरे ख्याल से 1-1.5% ज़्यादा APY मिलेगा। और जो सबसे अच्छी बात है, इंडेक्स देखो 2 साल हो गए, प्रोडक्ट बहुत अच्छे से चल रहा है, कोई इतना कुछ मेजर प्रॉब्लम मेजर चैलेंज नहीं आया, ट्रेजरी भी ठीक ठाक है, प्रोजेक्ट जो है वो कमा भी रहा है, और मतलब ठीक है यार ये प्रोजेक्ट मेरे को लग रहा है इसके अंदर मैं बहुत ज़्यादा बुलिश हूँ, मैं आपको सच बताऊँ तो मैं इसमें सच में बहुत ज़्यादा बुलिश हूँ। और मेरे को लगता है कि this project is here to stay, क्योंकि अलग अलग बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं। जैसे इसका अगर मैं देखूँ प्रोडक्ट तो इसमें DPI है जो इसका ज़बरदस्त है, मतलब अगर किसी को DeFi समझ में नहीं आ रहा तो DPI में चले जाओ, मेनली ब्लू चिप्स DPI है और क्वालिटी मिड कैप। और यहाँ पे मेटावर्स है, मेटावर्स अगर मेरे को जैसे पर्सनली मेरे को नहीं समझ में आता तो मैं हो सकता है मैं ये इंडेक्स फंड इसका ले लूँ। और यील्ड में भी ये एक दो बड़े रिवोल्यूशनरी प्रोजेक्ट प्रोडक्ट लेके आ रहे हैं। देखो एक IC है ही और एक स्टेबल कॉइन का भी कुछ लेके आ रहे हैं। तो मेरे को इसमें बहुत ज़्यादा बुलिशनेस है और मैंने इसमें मेरे ख्याल से 1.5% के आसपास इन्वेस्ट किया है, 1.5 या 2%, अब मेरे को इतना याद नहीं है on top of my head, लेकिन 1-2% मैंने किया हुआ है। अभी $1.50 पे 1.54 पे मैंने लिया था। तो इसको डेफिनेटली आप लोग रेडार में रखो, आधा 1% तो डालना ही चाहिए अगर मेरे से पर्सनली पूछोगे तो। बाकी कोई financial advice नहीं है, लॉस होगा तो I know people will start blaming me, लेकिन फंडामेंटल पे देखूँ तो 47 मिलियन का इसका TVL है और आप मार्केट कैप 11 मिलियन का देखो, ऑलमोस्ट सारे टोकन सर्कुलेशन में आ चुके हैं। तो बहुत ज़्यादा मेरे को नहीं लगता कि जिसको बेचना था बेच चुका है। अभी पीछे इसमें कुछ डील हुई थी, कोई एक बड़ा फंड हाउस था उसने बाई किया था, I think $4 या $5 का उसका या $6 के आसपास का रेट था, मैंने अभी 6 महीने पहले देखा था, अभी याद नहीं है मेरे को, आप इसको रिसर्च कर लेना। तो बहुत अच्छा है, आप इसको देखो डेफिनेटली, और मैं हाईली रिकमेंड करूंगा इस टोकन को। आप डेफिनेटली आधा 1% 2% अपने रिस्क के ऊपर। अनमार्शल अगेन मेरा एक फेवरेट Micro Cap है। Micro Cap बोले तो 5-10 मिलियन 10 मिलियन के नीचे, ये भी देखो 11 मिलियन का है तो ये भी मैं Micro Cap ही मान के चल रहा हूँ। तो Micro Cap में पोटेंशियल ज़्यादा है, छोटा पैसा भी बड़ा पैसा बन सकता है। और देखो हम तो डी रिस्क करने की बात कर रहे हैं, यानी कि 2, 3, 4 गुना पे अपना पैसा निकाल लिया, फ्री का है चल गया ठीक है, नहीं चला कोई बात नहीं, उस पैसे को कहीं और लगा देंगे। तो इससे क्या होगा ना, हमारे चांसेस बढ़ते जाएंगे, 1 से 2 टोकन, 2 से 4 टोकन, 4 से, तो पोर्टफोलियो में बहुत ज़्यादा टोकन्स आ जाएंगे। और बुल साइकिल में देखो मैं जो रिसर्च कर रहा हूँ उसमें मेरे को पर्सनली लगता है कि 70% का स्ट्राइक रेट होना चाहिए इन सारे टोकन्स में इन the long term. अगर कुछ भी टोकन चल जाते हैं 50, 100, 200, 500 गुना, तो कुछ भी हो सकता है पोर्टफोलियो के साथ। तो ये अभी मैं अपने पोर्टफोलियो के 15% 20% पैसे से मैं ये गेम खेल रहा हूँ, और जहाँ पे मैं अपने को डी रिस्क भी करते जाऊँगा।
अनमार्शल मेरे रेट से I think 20-25% up है। अगेन ये कमाल का एक प्रोजेक्ट है। अगेन ये अलग अलग टूल सेट प्रोवाइड करता है डेटा क्वेरिंग के लिए और अलग अलग इंडेक्सिंग के इसके टूल्स हैं, पुश नोटिफिकेशन, तो इस पर आप देख सकते हो। ये भी एक बहुत ही ज़बरदस्त प्रोजेक्ट है और इसका फुल्ली डाइल्यूटेड भी 6 मिलियन है, बहुत सस्ता है। और ग्राफ का ये डायरेक्ट कंपेटिटर है, मैं बार बार बोल चुका हूँ। तो इसमें भी एक 100x की अपॉर्चुनिटी है। तो 1% मैंने अपने पोर्टफोलियो में इसमें हाँ 1% डाला है इसके अंदर, और वहाँ से मेरे से 20-25% अप है। I think यार वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, I quickly cover all the tokens और आप लोग इसमें डिटेल में ज़रूर स्टडी करें। एक वाइट है, तो वाइट में बहुत ज़्यादा बात करने की ज़रूरत है नहीं, और मेरे को लगता है आने वाले टाइम में दो सबसे बड़ा नैरेटिव है, एक तो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मैं बार बार बोल रहा हूँ, और दूसरा होगा डिसेंट्रलाइज सोशल मीडिया। ये दो जो नैरेटिव है, कल मैंने एक ट्वीट भी किया था, अगर आप मेरे को Twitter पे फॉलो करते हो, और मैं हाईली रिकमेंड करूँगा Twitter पे फॉलो करो, क्योंकि वीडियोस मेरे को टाइम नहीं मिलता और मैं ज़्यादा मतलब बहुत जल्दी आपको अपडेट नहीं मिलेगा वीडियो पे। तो Twitter, Telegram आप डेफिनेटली फॉलो करें। Telegram Announcement आप मेरा ज्वाइन करें, मैं आप डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ये ऑलरेडी है डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहाँ से लिंक पे क्लिक करके कर सकते हो। एक बहुत ही अच्छा आप लोगों को मैं ट्वीट दिखाऊंगा यहाँ पे, ये देखो, जो भी लीडर होते हैं अपने सेगमेंट के, जो फर्स्ट मूवर एडवांटेज होता है वो बहुत मतलब उसमें एक्सपोनेंशियल ग्रोथ देखने को मिलता है। बात करें ETH की, तो 2016 अक्टूबर के आसपास मैं मार्केट में आया था। मैंने $5-6 500-700 रुपए में इथेरियम को बाई किया था और स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट का पहला फर्स्ट मूवर था। तो देखो उसमें ज़बरदस्त रिटर्न मिला। बाइनेंस मैंने 20 सेंट पे लिया था, तो उसके बाद चाइना का फंड आ गया था और मैंने 10x में मैंने बेच दिया था $2 के आसपास बाइनेंस, और पता नहीं 1000x पता नहीं कितना गया था, I don't know. तो बाइनेंस ने अपने आप को एस्टैब्लिश किया, फर्स्ट मूवर एडवांटेज लेके गया एक्सचेंज टोकन में, सेंट्रलाइज एक्सचेंज में, क्योंकि उस टाइम सेंट्रलाइज एक्सचेंज के इतने सारे टोकन्स नहीं थे। हालांकि बिट्रेक्स था, पोलोनिक्स भी था, बड़े बड़े एक्सचेंज, लेकिन उनके टोकन्स नहीं थे। कॉइनबेस भी था, तो कॉइनबेस का शेयर तो अभी आया है। और बाइनेंस ने देखो अपने आप को बहुत ज़्यादा मतलब इंडस्ट्री के साथ अपग्रेड भी किया और नए नए इनोवेशन भी लेके आया, तो अच्छा करके गया। तो वहाँ भी ज़बरदस्त इथेरियम में आपने देखा ही, और पिछले बुल रन में भी आपने देखा कई सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स थे, चाहे गेमिंग ले लो, देखो प्ले टू अर्न में एक्सी इन्फिनिटी ने 400-500 का रिटर्न दिया, 400-500x का रिटर्न। 60 सेंट पे मैंने लिया था, 250x गया था, मैंने पहले बेच दिया, that is another thing. But हाँ, यूनिस्वॉप का देखें तो 50 बिलियन के आसपास का वैल्यूएशन गया था, $1-1.5 से $50 गया था, बहुत ही क्विकली, मतलब I think 6-8 महीने में गया था। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर हम लीडर फाइंड करें अगले नैरेटिव का, आगे भी 2-4 ऐसे नैरेटिव्स आएंगे, तो देखो 30, 40, 50 बिलियन मार्केट कैप जाना बहुत बड़ी बात नहीं है। तो अगर आप आज के डेट में फॉर एग्जांपल देखो, यहाँ पे मैंने लिखा है कि अगर 20 मिलियन से 50 मिलियन का कोई अगर आपका मार्केट कैप का प्रोजेक्ट मिल जाता है और जो आगे चल के लीडर बनता है, तो देखो 20 मिलियन का अगर आप लेते हो और 20 बिलियन उसका मार्केट कैप जाता है तो 1000x का रिटर्न हुआ। और सिमिलरली 50 मिलियन का अगर आप लेते हो कोई प्रोजेक्ट और वो जाता है 50 बिलियन पे, तो वो 1000x हुआ। तो आधा 1% भी पैसा मतलब बहुत ज़्यादा हो सकता है, छोटा पैसा भी, क्योंकि मैंने देखा है, चाहे वो मैटिक रहा हो, इवन फैंटम मैंने 50 पैसे पे इंडियन रुपीज़ में मैंने लिया था, 1 सेंट से थोड़ा नीचे, वहाँ से I think 450-500 गुना गया था, और जहाँ पे नीचे मतलब मेरे रेट से भी 70% नीचे गया है, और वहाँ से I think 3000 times गया है। तो मतलब 100-200 डॉलर भी अगर लग जाएगा तो अच्छा रिटर्न मिल सकता है, मेरे कहने का मतलब। तो नए नैरेटिव को हमें ज़रूर देखना चाहिए। तो मेरे को लग रहा है आने वाले टाइम में दो मेरे को एक नैरेटिव दिख रहा है, एक तो एआई का है, एआई में देखो ये वाइट है, और भी एक दो प्रोजेक्ट मैं देख रहा हूँ, एक एजीआई करके है, AGIX करके है, मैट्रिक्स एआई भी है, फेच भी है। तो अभी मैं देख रहा हूँ कैसे करना है, बट हाँ ये दो नैरेटिव है। एक है डिसेंट्रलाइज सोशल मीडिया डीसो, ये जो ग्रीन है ये मैंने ऑलरेडी बाई किया हुआ है, इंडेक्स को भी मैं ग्रीन कर दूँ, मैंने बाई कर लिया है। तो इसको आप डेफिनेटली ध्यान में रखो कि अगर आप 50-100 मिलियन के नीचे का कोई प्रोजेक्ट ले रहे हो और वो लीडर बन जाता है अगले साइकिल का, तो देखो 200-300 400 गुना जा सकता है, इवन 1000x भी जा सकता है। That is I wanted to say. Ample again एक बहुत ज़्यादा मेरी वीडियोस आप देख सकते हो एम्पल के ऊपर। ये यूनिक कॉन्सेप्ट है, इसके अंदर store of value, unit of account का कॉन्सेप्ट था, इन्होंने अब एक नया स्टेबल कॉइन भी लॉन्च किया है, तो इसमें भी स्पेकुलेशन के लिए, और देखो एक यूनिक यूज़ केस जो है वो क्रिएट कर रहा है, तो इसको भी आप रेडार पे रख सकते हो। अगेन FLX, मैं इसको ग्रीन कर देता हूँ थोड़ा सा, मैंने बाई कर लिया है। तो FLX जो है ये भी एक मतलब हिडन जेम है, एक डार्क हॉर्स हो सकता है। क्यों, मैं आपको बताता हूँ। अगर आपने मेरा पीछे का वीडियो देखा हो तो उसमें मैंने अलग अलग जो सेक्टर्स हैं उनको कवर किया था, और इसमें एक सेक्टर था स्टेबल कॉइन का, और स्पेशली डिसेंट्रलाइज स्टेबल कॉइन का, क्योंकि स्टेबल कॉइन का मार्केट ट्रिलियंस ऑफ डॉलर का होगा आने वाले टाइम में, एक बहुत बड़ा मार्केट है। तो इसके अंदर जो इनोवेटिव प्रोजेक्ट्स है, जैसे फ्रैक्स मैंने बताया था, और एम्पल फोर्थ का स्पॉट था, और रिफ्लेक्सर का एक राई टोकन है जो कि बहुत ही यूनिक है। इसको मैं डीप में एक बार आप लोग को ज़रूर वीडियो बनाऊंगा, अभी मैं टाइम ज़्यादा स्पेंड नहीं करूंगा क्योंकि बहुत ही टेक्निकल है, और मैंने भी इस पर काफ़ी स्टडी किया था, और अभी काफ़ी टाइम हो गया उसका मैकेनिक्स जो मैं समझा था, मैं तो दोबारा रिविजिट करना पड़ेगा। बट आप देख सकते हो 29 मिलियन का इसका TVL है, यानी कि इतना जो कैपिटल है वो इस एप्लीकेशन पे है, और लोगों ने राई मिंट किया है। तो और मार्केट कैप 7.5 मिलियन का है, और टोटल जो सप्लाई है वो 1 मिलियन टोकन से कम है। यानी कि अगर ये किसी तरीके का मेकर जैसा, जैसे मेकर डाई का कॉन्सेप्ट था, वैसे ही रिफ्लेक्सर और FLX और राई का कॉन्सेप्ट है। और विटालिक ब्यूट्रिन जो है वो इस सेक्टर पे और स्पेशली FLX पे बहुत ज़्यादा बातें करता है, काफ़ी टाइम से मैं उसको ट्रैक कर रहा हूँ, बहुत ही ज़्यादा बुलिश है। तो इसमें पैसा मेरे ख्याल से थोड़ा बहुत लगना चाहिए। मैंने इसमें 1% से कम डाला है, I think 0.75% डाला है। तो इसको आप देखो, यूनिक जो प्रोजेक्ट्स हैं वो तो चलेंगे तो बहुत ही ज़्यादा चलेंगे, नहीं तो ज़ीरो भी हो सकते हैं। देखो ये सब एक्सपेरिमेंटल टेक्नोलॉजी। और स्टेबल कॉइन में देखो स्पेशली डिसेंट्रलाइज में देखो रिस्क भी है, रेगुलेशन का भी रिस्क है, तो मैं ये नहीं बोलूँगा बहुत बड़ा investment करो, लेकिन ये 2-3 काफ़ी यूनिक अपने आप को पोजीशन कर रहे हैं, चाहे वो एम्पल हो, फ्रैक्स हो या रिफ्लेक्सर हो, तो इन तीनों पे आप डेफिनेटली नज़र रखें। Moving on to the next token, वो है लुक्स रेयर। अगेन मेरा NFT market place का फेवरेट टोकन है, तो ये ऑलरेडी मैं ले चुका हूँ लुक्स रेयर, क्योंकि मैंने देखो इस पर पीछे वीडियो बनाया था जिसमें मैंने कंपेयर किया था ओपन सी के साथ। ओपन सी का 13 बिलियन का वैल्यूएशन है, इसका 88 मिलियन का वैल्यूएशन है, और इसमें भी एक आध परसेंट डेफिनेटली डालना चाहिए। इसको मैं ग्रीन कर देता हूँ, I have already bought. इसके अंदर मैंने 1% से थोड़ा ज़्यादा, 1.25% के आसपास मैंने इसमें डाला है। ऑडियो में भी मैंने 1.25% डाला है, सेम 1.25 या 1.5% के आसपास डाला है, ये जो भी मैंने ग्रीन किया है। तो लुक्स रेयर ये जो है इसके अंदर जो भी अर्निंग होती है वो स्टेकर को ये डिस्ट्रीब्यूट कर देता है। मेरे को भी मिल रहा है लगातार, और मैंने कंपाउंडिंग वाले में डाल के रखा है क्योंकि वैसे भी मेरे को लॉन्ग टर्म होल्ड करना है। तो जब ओपन सी का टोकन आए या ico आए और NFT market जो टेक ऑफ करेगा, क्योंकि NFT मेरे को लग रहा है अभी जो पिछला बुल रन था उसमें NFT का एक तरह से स्पेकुलेटिव यूज़ केसेस हमने देखा, आने वाले टाइम में कुछ इसमें बहुत ही सॉलिड देखने को मिल सकता है। देखो एप कॉइन भी है, वो भी बहुत ज़बरदस्त काम कर रहा है, जो बोर्ड एप याट क्लब का टोकन है। तो इस तरह का जब भी कोई हाइप आएगा तो मेरे को लग रहा है Looks Rare is well position to capitalize on that hype. तो लुक्स रेयर मेरे पोर्टफोलियो में है और डेफिनेटली आप इसको जो है वो टारगेट कर सकते हैं। एक मैंने अभी अलायंस ब्लॉक भी लिया है, let me make it green. ये इसमें 1% मैंने डाला है अलायंस ब्लॉक में। अलायंस ब्लॉक के साथ जो सबसे यूनिक चीज़ है वो ये है कि अभी जो आने वाले टाइम में ISO 2022 compliant, जो कंप्लायंट बेसिकली कंप्लायंट टोकन्स जो होंगे उनमें काफ़ी ज़्यादा हमें एक्शन देखने को मिलेगा, क्योंकि देखो रेगुलेशन is inevitable, regulation आएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। और जो भी कंप्लायंट टोकन है उनमें एक बहुत ज़बरदस्त एक्शन देखने को मिलेगा। ये अभी फुल्ली कंप्लायंट नहीं है, बट जो भी जैसे क्वांट है, हेडेरा है, इस तरह के जो भी प्रोजेक्ट्स हैं उनके साथ इसकी पार्टनरशिप है, तो ये और बहुत ही कंप्लायंट वे में ये काम कर रहा है। इसके अलग अलग मॉड्यूलर प्रोडक्ट्स हैं, जैसे KYC compliant के लिए अलग प्रोडक्ट्स है, मतलब बहुत ही यूनिक और अच्छा है इसका। मैं देख रहा था इसका, अगर मैं इकोसिस्टम पे क्लिक करूं तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये अलायंस ब्लॉक देखो, trade fi, fintech, legal and compliance and DeFi, तो ये चार इसके अलग अलग कैटेगरीज हैं। तो इसको आप रिसर्च करो, you will definitely find it useful. और जैसा कि हमने देखा FTX के साथ और अलग CeFi में क्राइसिस देखने को मिला, तो अगर कोई DeFi project अगर कंप्लायंट मैनर में काम कर रहा है और ट्रेडफाई को कनेक्ट कर रहा है जो ट्रेडिशनल फाइनेंस है, और फिर टोकनाइजेशन का भी इसमें कुछ एलिमेंट है, तो ये भी बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है। आप डेफिनेटली इसको रखें, आधा 1% ये डिजर्व करता है अलायंस ब्लॉक।
और अभी 20 मिलियन का इसका मार्केट कैप है। अगर आप क्वांट का देखो तो क्वांट ने 2000x का रिटर्न दिया था पिछले बेयर मार्केट बॉटम से इस बार के टॉप पे। तो अगर देखो, ऐसा तो मैं नहीं बोल रहा हूँ कि ये 100x 50 to 100x का कैंडिडेट है, और यहाँ से अगर 50% नीचे जाता है तो बहुत ज़्यादा मेरे ख्याल से 200x से भी ज़्यादा का रिटर्न दे सकता है। अगेन ये सारे जो Small Cap है रिस्की है, तो एलोकेशन का डेफिनेटली आप लोग ध्यान रखें, किसी में भी ऑल इन जाने की जरूरत नहीं है, तो you will get wrecked. अगला कॉइन जैस्मी है। Again to be very honest, ये मेरे लिए प्योर गैम्बलिंग कॉइन है और इसके कुछ रीजंस हैं जो मेरे को मतलब स्मेल कर रहा हूँ कि हो सकता है ये अगर चल गया तो बहुत ही ज़बरदस्त, क्योंकि देखो कार्डानो की तरह इसमें स्मेल मेरे को आ रहा है जैस्मी के अंदर। ये भी जापान में हेवीली मार्केटेड कॉइन है और ये जापान का ही कॉइन है, और इसके अंदर कुछ सोनी के बंदे हैं जो VP UP post पे थे, उन्होंने इस पे वो इसके फाउंडर हैं और कोर टीम के मेंबर्स हैं। और जो सबसे बड़ी बात है, ये सारे एक्सचेंज पे लिस्ट हो चुका है और इसका वॉल्यूम भी देखो ना 69 मिलियन का, यानी कि Liquidity है और इसके पीछे पंप करने वाले लोग हैं। अगर मैं कॉइन मार्केट कैप पे आपको जाके दिखाऊं तो ये सारे एक्सचेंज पे लिस्टेड है और ये कुछ सप्लाई चेन और IoT में बेसिकली ये काम कर रहा है, जैसे अपना आयोटा था, इस तरह का कुछ मतलब कॉन्सेप्ट लेके आ रहा है। बाकी मेरे लिए प्योर गैम्बलिंग है। इसमें अभी पैसा मैंने लगाया नहीं, मैं वेट कर रहा हूँ क्योंकि इसका फुल्ली डाइल्यूटेड थोड़ा मेरे को ज़्यादा लग रहा है 190। मैं 30 to 50% के आसपास का वेट कर रहा हूँ क्योंकि अगर इसमें मैं आधा परसेंट के आसपास इसमें मैं पैसा डालूंगा, जस्ट because of कि इसकी Liquidity अच्छी है, सारे एक्सचेंज पे लिस्टेड है, हाइप इसकी कम्युनिटी बड़ी ज़बरदस्त है, तो देखते हैं क्या होता है। But this is a gambling coin for me और इसमें मैं थोड़ा बहुत पैसा डाल सकता हूँ। अगला अगेन प्योर गैम्बलिंग मेरे लिए है डॉजी चेन, मीम टोकन है और मीम टोकन पिछले रन में बहुत ज़बरदस्त रिटर्न दे के गया था, चाहे वो शिबा और भी बहुत सारे थे, और अभी भी एक बोंग करके आया था टोकन, वो भी बहुत रिटर्न दे के गया। तो थोड़ा बहुत एलोकेशन डालना चाहिए, अब इसको इग्नोर नहीं कर सकते क्योंकि we are here to make money. तो इसको आप डेफिनेटली रडार पे रखें क्योंकि ये डॉजी कॉइन जो है उसके साथ क्लोजली ये लिंक्ड है और उसी का इकोसिस्टम ये क्रिएट कर रहा है। ये EVM compatible layer 1 है जो कि डॉजी चेन के ऊपर है, डॉजी कॉइन के का इकोसिस्टम पूरा क्रिएट कर रहा है। तो आने वाले टाइम में मेरे को लग रहा है, देखो डॉजी कॉइन जो है is the leader in the meme, तो उससे जब भी डॉजी कॉइन में पंप आएगा और कोई हाइप आएगा तो डॉजी चेन में ज़्यादा हाइप आएगा और ज़्यादा मतलब मल्टीप्लायर देखने को मिलेगा। तो इसमें भी मैं आधा पौना परसेंट डेफिनेटली इसमें भी डालूंगा। अभी वेट कर रहा हूँ, देख रहा हूँ थोड़ा और करेक्शन आ जाए फिर देखता हूँ, क्योंकि फुल्ली डाइल्यूटेड अभी भी ज़्यादा है, तो मैं मिनिमम 30% से 50% करेक्शन का वेट कर रहा हूँ। तो ये गैम्बलिंग कॉइन है, आप इसको ध्यान में रखें। अगला कॉइन जो है वो है पॉन्ड। इस पर देखो मेरा डिटेल वीडियो है तो इस पर मैं ज़्यादा टाइम स्पेंड बिल्कुल भी नहीं करूँगा। मैं वेट कर रहा हूँ कि थोड़ा सा एक छोटा सा डंप आए। मेरा 005 के आसपास का प्लान है लेने का, तो let's see. इसमें मैं थोड़ा एलोकेशन ज़्यादा डालूंगा क्योंकि एक फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग टोकन है। इसमें मैं सोच रहा हूँ पर्सनली 3 से 4% का एलोकेशन मार्लिन में मैं डेफिनेटली डालूंगा, तो I am waiting for that. EOS again एक थेटा का कॉम्पिटिटर है और इसकी भी हाइप बहुत थी जब इसका टोकन सेल हुआ था, तो इसमें भी थोड़ा बहुत छोटा मोटा बेट लेके देखते हैं क्योंकि थेटा ने बहुत ज़बरदस्त रिटर्न दिया था और थेटा के कंपैरिजन में ये काफ़ी कम वैल्यूएशन है और अपने ico प्राइस से भी नीचे, I think private sale price से भी नीचे आ चुका है। मैंने इस पर Telegram में कुछ पोस्ट डाला था, you can go and check. तो इसमें भी मैं डालूंगा 1% EOS में, अभी वेट कर रहा हूँ थोड़ा सा और करेक्शन का। अगला टोकन बॉन्ड है, one of my favourite DeFi play. इसमें मैं 1.5% के आसपास डालूंगा और मैं वेट कर रहा हूँ कि ये जाए अपने जून लो के आसपास, which was $2.20, तो $2 के आसपास मैं इसमें डालूंगा। ये बहुत ही यूनिक DeFi project है, फिक्स्ड यील्ड का कॉन्सेप्ट है और अलग अलग प्रोडक्ट्स लेके आ रहे हैं। क्लोजली ये एसोसिएटेड है सिंथेटिक्स के फाउंडर और आवे के जो बंदे उन्होंने इन्वेस्ट किया है, तो इसको डेफिनेटली आप रेडार पे रखें और इसमें भी मैं 1%, 1-1.5% के आसपास इसमें इन्वेस्ट करूंगा। मोस्ट प्रॉब्ली 1% इसमें मैं डालूंगा। Truebit again one of my favourite token, इसको मैंने पीछे कवर किया है, अगर आप मेरे को देखते हो, पुराने फॉलोअर हो यूट्यूब पे, तो ट्रूबिट को मैं देखो, ये भी वैल्यूएशन बुरा नहीं है ट्रूबिट का। ट्रूबिट काफ़ी नीचे आ चुका है, अगर मैं देखूँ इसका मार्केट कैप कितना है, ट्रूबिट का फुल्ली डाइल्यूटेड वैल्यूएशन 22 मिलियन है और इसका जो पोटेंशियल है वो बिलियंस में है, क्योंकि ये स्केलिंग सोल्यूशन पे काम कर रहा है इथेरियम के लिए और इसका जो फाउंडर है वो I just forgot the name, वो विटालिक के साथ काम किया उसने इथेरियम के ऊपर और जितने भी बंदे थे वो कोर टीम में इथेरियम के, विटालिक था, एक गैविन वुड और अपना एक चार्ल्स जो कार्डानो का फाउंडर है, और ये तो सारी टीम जो है स्प्लिट हो गई, सबने अपना अपना प्रोजेक्ट बनाया। पोल्का डॉट देखो बिलियंस में है, कार्डानो बिलियंस में है, इथेरियम बिलियंस में है। तो इस बंदे के पास भी वो पोटेंशियल है और वो इस तरीके का दिमाग है और इस तरीके की टीम है, डेवलपमेंट भी है, पैसा भी है। I think paradigm ने इसमें इन्वेस्ट किया और भी कैपिटल फंड्स ने डाला है पैसा। तो ट्रूबिट में 1% डेफिनेटली मैं डालूंगा। I am just waiting, थोड़ा सा देख रहा हूँ एक बार थोड़ा और हल्का फुल्का करेक्शन है, नहीं तो मैं यहाँ भी डाल सकता हूँ। देखो 22 मिलियन कोई बहुत ज़्यादा वैल्यूएशन नहीं है, चल गया तो बहुत रिटर्न देगा, I think 50, 100, 200x भी हो सकता है, नहीं चला तो 0। Will see how it goes, but fundamentally मेरे को काफ़ी साउंड ये प्रोजेक्ट लगता है।
Perpetual again I have already invested in perp, और पर्प के अंदर मैंने डाला है ऑलमोस्ट 3% पैसा डाला है पर्प में। और इसलिए डाला है क्योंकि आने वाले टाइम में मेरे को इसमें एक नैरेटिव जो है डेरिवेटिव्स का ज़बरदस्त, और ख़ासकर वो एक्सचेंज जो रियल यील्ड ऑफर कर रहे हैं जैसे GMX है, तो ये भी GMX की तरह रियल यील्ड ऑफर करने लगा है। और जो सबसे बड़ी बात है मैं आपको बताऊं तो ये फर्स्ट एक्सचेंज था जो कि इस तरह के प्रोडक्ट लेके आया था। GMX भी इसके बाद आया और भी एक्सचेंजेस इसके बाद आए, तो this is an OG product in its category. तो मेरे को पर्सनली लगता है, देखो मैं आप लोगों को एक छोटी सी स्टोरी बताता हूँ, बहुत मज़ा आएगा। बैंकोर का ico आया था अपना 2017 में, मैंने इन्वेस्ट किया था बैंकोर के ico में, 200 मिलियन के आसपास रेज किया था, बहुत ज़बरदस्त इसने रेज किया था। और देखो उस टाइम क्या होता था ना, ये टोकनॉमिक्स जो खासकर आज जो हो रहा है ना, सप्लाई जैसे 5% सप्लाई रिलीज़ कर दिया और 95% होल्ड कर लिया और धीरे धीरे रिलीज़ करके धीरे धीरे डंप कर रहे हैं, ये सीन नहीं था। कम से कम ये चीज़ अच्छी थी बैक इन 2017-18। तो देखो उस टाइम I think ज़्यादातर टोकन्स आ ही गए थे। मार्केट कैप देखो प्राइस में तो बहुत ऊपर गया था, ये $8 के आसपास गया था, बट मैं कल देख रहा था तो मार्केट कैप उतना ज़्यादा नहीं गया था उसका, बैंकोर का। और बैंकोर पहला प्रोजेक्ट था AMM के अंदर। देखो उस टाइम AMM किसी को कुछ भी नहीं पता था, आज लोग पैनकेक स्वैप और पता नहीं इतने सारे स्वैप आ गए और इतने AMM आ गए, but Bancor was the innovator. हालांकि यूनिस्वैप आया और यूनिस्वैप ने पूरी तरीके से गेम बदल दिया, बट बैंकोर उस टाइम I think 1 billion के आसपास या 500-600 मिलियन के आसपास पीक आउट करके गया था। बहुत ज़्यादा रिटर्न नहीं दिया था उसने, क्योंकि देखो प्राइस ही ऑलरेडी ऊपर का था, $3-4 का उसका प्राइस था ico का, I think $8 का हाई बनाया था और 600 मिलियन के आसपास का हाई बना था। लेकिन इस बार जब दोबारा डीफाई के अंदर और ख़ासकर ये एक्सचेंजेस जो AMM type exchanges हैं, उनका जब हाइप आया, यूनिस्वैप जब लेके आया, तो बैंकोर ने डिलीवर किया, मतलब बैंकोर ने रिटर्न दिया। प्रोडक्ट भी हालांकि फेल भी हो गया, अभी देखो किस तरीके से कैसे वो वापसी करता है, कैसे बाउंस करता है, क्योंकि single side staking without zero impermanent loss में I think that exchange has failed now. But हाँ, अगर मैं रिटर्न की बात करूँ तो ज़बरदस्त रिटर्न देखने को मिला इसके अंदर। तो ये जो बॉटम इसका बना था वो I think 15 million के आसपास बना था, 10-15 या 10 मिलियन, वही अपना जो कोविड क्रैश हुआ था। उसके बाद ये 1.5 बिलियन के आसपास गया था, यानी कि 100x से ज़्यादा का रिटर्न ये दे के गया था। इसका प्राइस मत देखो क्योंकि इसका जो मैकेनिज्म था, क्योंकि इसीलिए मैंने इसको बेचा भी था, जब भी आप सिंगल साइड स्टेक करते हो तो इसमें वो सप्लाई में नए बैंक और जो वो मिंट करके आपको देता था, तो मार्केट कैप बढ़ता था, तो आपका भी अप्रिसिएशन होता था, यानी कि कैपिटल आपका investment तो बढ़ा ही है, चाहे वो नंबर ऑफ क्वांटिटी से बढ़े, जैसे एम्पल में रीबेस होता है या प्राइस अप्रिशिएट हो, तो इसके अंदर 100-150 एक्स का रिटर्न बैंकर दे के गया है। और मैंने जहाँ पे इसको इन्वेस्ट किया था वहाँ से I think 50x से ज़्यादा का रिटर्न बैंकर ने दिया था। तो मेरे को पर्सनली लगता है कि जब इसका जैसे GMX already lead कर रहा है और आने वाले टाइम मेरे को लग रहा है DYDX बहुत ज़बरदस्त करेगा, जब इसका अपना ऐप चेन लॉन्च हो जाएगा तो मेरे को लग रहा है DYDX 30, 40, 50 billion भी जा सकता है, जैसे यूनिस्वैप गया था 50 बिलियन। तो उस केस में अगर परपेचुअल 3-4 बिलियन भी पकड़ ले अगर, तो बहुत अच्छा रिटर्न देके जाएगा। क्योंकि यहाँ पे आप देखो तो फुल्ली डाइल्यूटेड वैल्यूएशन 57 बिलियन का है, यानी कि अगर 5 बिलियन जाता है, 5 5.5 बिलियन, तो 100x हो जाएगा, और 2.5 बिलियन जाता है तो यहाँ से 50x हो सकता है। मैं फुल्ली डाइल्यूटेड पकड़ के चल रहा हूँ, तो इसलिए मैंने इसमें थोड़ा बहुत इन्वेस्ट किया और मैंने 52 वीक्स के लिए लॉक भी कर दिया है। देखते हैं क्या होता है, क्योंकि कभी कभार क्या होता है बहुत ज़्यादा प्राइस राइज होता है तो हम अर्ली बहुत ज़्यादा निकल जाते हैं। तो मैंने 52 वीक्स के लिए लॉक कर दिया है और वहाँ पे यील्ड वीकली मिलता है अपना USDC में रियल यील्ड और प्लस पर्प मिलता है जो कि लॉक है 52 वीक्स के लिए। तो डेफिनेटली आप इसको रेडार पे रखें। आकाश जो है इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो प्लान्ड है मेरा, मैं डेफिनेटली लेके आऊँगा। I am hugely bullish on Akash. बहुत ही प्रोडक्ट्स इसके नए नए लेके आ रहा है और बहुत अच्छी अच्छी पार्टनरशिप्स हो रही है और बहुत ज़्यादा जो crypto करेंसी के अंदर, ब्लॉकचेन के अंदर या ट्रेडिशनल में भी जो कंपनीज हैं they want to use Akash solution जो क्लाउड कंप्यूट का है। तो इसके ऊपर मैं लेके आऊँगा। इसमें मेरा एलोकेशन ज़्यादा है क्योंकि देखो मेरे को फाइल कॉइन में भी इन्वेस्ट करना है, लेकिन फाइल कॉइन में लेवल्स नहीं मिल रहा है, तो मैं इसी में थोड़ा बहुत ज़्यादा मैंने इन्वेस्ट अभी करके रखा हुआ है। इसमें मेरा एलोकेशन है I think 5% के आसपास AKT में मैंने इन्वेस्ट किया है। तो इसमें मैं डेडिकेटेड वीडियो लेके आऊँगा। पॉकेट ऑलरेडी जो है मेरे पोर्टफोलियो में और मैं 90% के आसपास डाउन हूँ, मैंने हाई पे लिया था तो इसको, लेकिन आप एक Web3 infrastructure again ये भी प्ले है जैसे AKT है, तो इसको आप डेफिनेटली रडार पे रख सकते हैं, 1-आध% इनमें भी इन्वेस्ट कर सकते हो, या RPC service provide करता है। तो फ्रेंड्स ये सारे टोकन्स हैं जो कि मैं पसंद करता हूँ या मैंने इन्वेस्ट किया है या सोच रहा हूँ कि मैं इनमें इन्वेस्ट करूँगा। सब प्रॉमिसिंग प्रोजेक्ट्स हैं अपने अपने फील्ड में। और बात वही है कि एलोकेशंस का आपको ध्यान रखना है, 0.5% से लेके 2, 3, 4%। देखो जो सॉलिड Small Cap है 50-100 मिलियन के, जिस पर फंडामेंटल बहुत अच्छा है, जैसे AKT मैंने बताया, चाहे अपना परपेचुअल है, तो इसमें आप चाहो तो 2-3% भी डाल सकते हो। लेकिन जो माइक्रो कैप्स है और बहुत ही जो गैम्बलिंग टाइप के है उसमें 0.5-1% ही आप इन्वेस्ट करो। और ये देखते हैं ये कैसा रहता है हमारा प्लान। और डी रिस्क करना ज़रूरी है, जहाँ भी 2x 3x हो अपना पैसा बाहर करते जाओ और फ्री की क्वांटिटी होल्ड करो। Let's see how it goes. तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। होप आप लोग वीडियो बहुत अच्छा लगा हो, thank you लगा होगा। Thank you very much for your time. Have a great day ahead.